स्वागत आप सभी का Naveen dahiya यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको कराने जा रही हूँ mastery learning models of teaching. Learning and teaching का हम सेकंड यूनिट कर रहे थे, तो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है मास्टरी लर्निंग ऑफ टीचिंग के बारे में। तो आज हम पढ़ेंगे मास्टरी लर्निंग ऑफ टीचिंग। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपके आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंच जाए। ठीक है, तो फर्स्ट हम करेंगे इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन क्या होगा mastery learning models of teaching का। सबसे पहले तो मैं मास्टरी लर्निंग बता देती हूँ, मास्टरी लर्निंग होती क्या है। देखिए, मास्टरी लर्निंग ये होती है, हम किसी भी चीज़ में, किसी भी काम में निपुण होते हैं, मास्टरी हम ले लेते हैं जब किसी भी काम को करने के लिए, तो वही होती जब हम कुछ सीखते हैं, सीखते सीखते हमें उस चीज़ में मास्टरी हासिल हो जाती है, महारत हासिल हो जाती है। सपोज कर लिए आप खाना बना रहे हैं, लेकिन जब आप खाना बना रहे हो, आपने कभी तो सीखा होगा खाना बनाना। जैसे जैसे आपने खाना बनाना स्टार्ट किया तो आपने कुछ गलतियां भी की होंगी, तो गलतियों से ही आपने सीखा है और आज आप उस मुकाम पर हैं कि आप बिल्कुल मास्टर हो चुके हो खाना बनाने में, अब आपसे कोई मिस्टेक नहीं होगी। यही है मास्टरी। जब हम कुछ गलतियाँ करते करते कुछ सीख जाते हैं और उसमें हम मास्टरी हासिल कर लेते हैं, उसी को कहते हैं मास्टरी लर्निंग। आपने मास्टर कोर्स किया होगा यूजी में, बीए में जब हम होते हैं तो यूजी होती है, एमए हम कब करते हैं, जब हम अपने सब्जेक्ट में मास्टरी हासिल कर लेते हैं, तो वही है ये मास्टरी लर्निंग। जब हम अपने सब्जेक्ट में, अपने काम में महारत हासिल कर लेते हैं, मास्टरी हासिल कर लेते हैं। डन, ओके। नेक्स्ट हम चलते हैं, इंट्रोडक्शन इसका क्या है वो देख लेते हैं। मास्टरी लर्निंग मॉडल का विकास छात्रों को लर्निंग संबंधी सभी पहलुओं पर मास्टरी प्राप्त करने के लिए किया गया है, जिसमें कम से कम समय में अधिक अधिगम हो सके। इसका उद्देश्य है प्रयोग, स्वामित्व, अधिगम व विषय वस्तु के उद्देश्यों का विकास करने के लिए किया जाता है। यह प्रतिमान अधिगम व्यवहार व आधारित व्यवहार पर आधारित होता है। यह लचीला मॉडल होता है, फिर भी इसमें कोई सीमा नहीं है। यह प्रतिमान, इसके जो कर्म है वो बाद में बताऊंगी, पहले मैं इंट्रोडक्शन बता देती हूँ आपको। देखिए, कम से कम समय में कम जो भी हम गलतियाँ हम उनको रिमूव करके अधिक से अधिक मास्टरी हासिल कर ले अपने सब्जेक्ट में, अपने किसी भी काम में। ठीक है, और इसका जो उद्देश्य उद्देश्य क्या होता है कि बच्चों को अपने उनके जो सब्जेक्ट हम उसको उनको पढ़ा रहे हैं उनमें मास्टरी हासिल कराना ही हमारा मेन मोटिव है, क्योंकि हम टीचिंग में पढ़ रहे हैं मॉडल, और मॉडल कौन सा, मास्टरी। तो बच्चों को उनके व्यवहार में या फिर उनके अधिगम में हम मास्टरी हासिल कराएं, यही इसका मॉडल का मुख्य उद्देश्य है। इसके कुछ कर्म हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। ये आप यहाँ पर देख रहे होगे। सबसे पहले क्लास में टीचर पढ़ाता है क्लास में बच्चों को, उसने पढ़ा दिया, सब कुछ हो गया।
टीच कर दिया टीचर ने, उसके बाद जो टीचर ने टीच किया है बच्चों को, उसके बाद जो टीचर है वो टेस्ट लेता है क्लास में। कोई टॉपिक आपने करा दिया, फिर आप बोलोगे कि कल मैं इस टॉपिक का टेस्ट लूँगा या लूँगी, ठीक है। उसके बाद आप देखो कि टेस्ट में कितने स्टूडेंट्स ने कितने मार्क्स गेन किए हैं, क्या कोई स्टूडेंट है जो वीक है। अगर कोई स्टूडेंट वीक है तो आप उसकी कमी का पता लगाओगे, कहाँ प्रॉब्लम रह गई, मेरे पढ़ाने में दिक्कत है या बच्चों के समझने में दिक्कत है, या फिर मैं जो टेक्निक यूज़ कर रहा हूँ या कर रही हूँ, जो भी मैं विधि यूज़ कर रही हूँ पढ़ाने के लिए, क्या वो सफिशिएंट है बच्चों को सीखने के लिए। अगर वहाँ कोई गलती होती है तो हम दोबारा टीच करते हैं उसी टॉपिक को, ताकि बच्चों की जो कमी है उसको रिमूव किया जाए, और फिर हम दोबारा टेस्ट लेते हैं और तब तक टेस्ट लेते हैं जब तक बच्चों को मास्टरी हासिल नहीं हो जाती, ठीक है। I hope आप समझ गए होंगे। ओके, तो ये इसमें यही लिखा हुआ है, पहले अध्यापक द्वारा पढ़ाया जाता है, फिर टेस्ट लिया जाता है। अगर विद्यार्थी कहीं सीखने में कोई प्रॉब्लम आती है बच्चों को, तो जहाँ पर कुछ समझ नहीं आता बच्चों को, तो दोबारा पढ़ाया जाता है, दोबारा टेस्ट लिया जाता है, और ये प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है जब तक क्लास में बच्चों को मास्टरी हासिल नहीं हो जाती। एक बेस्ट टीचर वही होता है कि बच्चों को उसके सब्जेक्ट में मास्टरी हासिल कराए। सिर्फ बच्चों को सब जो उनका सिलेबस है वही कंप्लीट कराना नहीं होता, कॉन्सेप्ट भी बच्चों को क्लियर कराना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। ये हो गया आपका इंट्रोडक्शन। mastery लर्निंग क्या है आपको समझ आ गई, डन। अब हम करेंगे इसकी अजम्पशंस, क्या-क्या इसकी अवधारणाएं हैं वो देखेंगे, ठीक है। अगर आपको मीनिंग कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा ना, तो ये जो एजम्पशंस हैं, जो इसकी अवधारणाएं हैं, वो भी आप इजीली एग्जाम में करके आ सकते हो, ठीक है। तो फर्स्ट हमारी अवधारणा है, इसके प्रयोग से छात्र सरलतापूर्वक सुविधाजनक ढंग से आत्मविश्वास के साथ सीखते हैं। जब बच्चों को ये लगता है कि अगर मुझे समझ नहीं आया तो मेरा टीचर ऐसा है कि वो उसको दोबारा मुझे समझाएगा, तो बच्चे का एक कॉन्फिडेंस आएगा कि अगर टीचर इतना ध्यान दे रहा है हमारी पढ़ाई पर तो हमारा भी कुछ कर्तव्य बनता है कि हम सीखें। तो बच्चों में मोटिवेशन की जो भावना है वो भी इंक्रीज होगी और कुछ ना कुछ बच्चे उससे ज़रूर सीखेंगे और बच्चों के सब्जेक्ट में मास्टरी ज़रूर आएगी, ठीक है। नेक्स्ट, शिक्षक विद्यार्थियों को पर्याप्त समय प्रदान करता है। बिल्कुल समय देगा बच्चा बच्चों को टीचर, जब तक एक टीचर को ये नहीं लगेगा कि मैं जो कॉन्सेप्ट बच्चों को करा करा रहा हूँ या मैं कोई टॉपिक बच्चों को करा रहा हूँ, वो तब जब तक बच्चों को समझ नहीं आता, टीचर पूरा फोकस करेगा बच्चों को पढ़ाने में, उनको समझाने में। तो टीचर अपना पूरा टाइम देता है बच्चों को, ठीक है।
नेक्स्ट है, सभी छात्र मास्टरी प्राप्त कर लेते हैं। बिल्कुल मोटिव तो यही होता है, हमारा जो उद्देश्य है वो हम यही मानकर चलते हैं कि हम अपना जो टॉपिक करा रहे हैं पूरी क्लास में मास्टरी हासिल हो जाए। ओके, और उसके बाद है, इस मॉडल की सहायता से सफल अधिगम के लिए शिक्षक को पर्याप्त समय तथा उपयोगी विधियों का प्रयोग करना चाहिए। अगर कोई टीचर है उसको ये पता चल जाए कि बच्चों को समझने में यहाँ कमी आ रही है, तो वो अपनी टेक्निक्स को भी बदलेगा कि मैंने जिस मेथड से पहले पढ़ाया था हो सकता है वो मेथड बच्चों को समझ में ना आया हो, तो कुछ और अप्लाई करेगा, कुछ और मेथड यूज़ करेगा जिससे बच्चों को समझ में आ जाए, उनका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए और उनके टॉपिक पर बच्चों को मास्टरी हासिल हो जाए। ठीक है, नेक्स्ट है, शिक्षक जितना पर्याप्त समय लगाएगा उतनी ही बच्चों में मास्टरी आएगी। बिल्कुल अगर अलग-अलग विधि यूज़ करेगा टीचर, अपने मेथड्स चेंज करेगा, अपनी टेक्निक्स चेंज करेगा, तो अब बिल्कुल ये साफ बात है कि बच्चों में सीखने में और उनके टॉपिक्स में उनको मास्टरी हासिल ज़रूर होगी। ठीक है, नेक्स्ट जो हमारी अजम्पशन है, जब तक एक छात्र एक इकाई में पूर्णतः मास्टरी हासिल प्राप्त नहीं कर लेता तब तक अधिक अगले अधिगम की ओर अग्रसर नहीं होना चाहिए। एक टीचर को ये समझना चाहिए जब तक फर्स्ट लेसन उसका कंप्लीट नहीं हो जाता, बच्चों को उसका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो जाता, उसको नेक्स्ट टॉपिक की तरफ नहीं बढ़ना चाहिए। क्योंकि अगर टीचर ने नेक्स्ट टॉपिक ले लिया, फर्स्ट टॉपिक उसने कवर करवा दिया क्लास में, टेस्ट ले लिया, टेस्ट में उसको रिजल्ट बिल्कुल ना के बराबर है कि बच्चों को कुछ समझ ही नहीं आया, तो उसको दूसरा टॉपिक नहीं स्टार्ट कराना चाहिए जब तक उसका फर्स्ट टॉपिक क्लियर ना हुआ हो। ठीक है, नेक्स्ट है, इस मॉडल के माध्यम से विद्यार्थियों की प्रकृति और आवश्यकता को समझा जा सकता है। इससे बच्चों की प्रकृति को, नेचर को इस तरह से समझा जा सकता है कि बच्चे किस प्रकृति के हैं, उनके किस, उनके साथ किस तरह से बिहेव हमें करना चाहिए, किस लेवल के बच्चे हैं मेरी क्लास में, उनके साथ कौन सी विधि हमें यूज़ करनी चाहिए, ये भी इस मॉडल के माध्यम से हमें पता चलता है। नेक्स्ट है, अधिगम सामग्री को छोटे-छोटे भागों में बांट लेना चाहिए जिनके उद्देश्य होने चाहिए। बिल्कुल जो कॉन्सेप्ट हम लेकर चल रहे हैं ये नहीं कि मान लीजिए कोई टॉपिक हम पढ़ा रहे हैं क्लास में, तो सबसे पहले हमें उसका मीनिंग क्लियर कराना चाहिए, उसके करैक्टरिस्टिक है तो उसके करैक्टरिस्टिक क्लियर कराने चाहिए, उसके टाइप्स बताने चाहिए। ये नहीं कि स्टार्टिंग में हमने पूरा टॉपिक क्लियर करवा दिया उसके बाद हम बता रहे हैं कि इसके ये ये करैक्टरिस्टिक्स है, ऐसा नहीं कराना चाहिए। क्योंकि जब एक एक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होगा तब जाकर आप बच्चों में मास्टरी हासिल कर पाओगे। एग्जाम्पल, आप अपना एग्जाम्पल ले लीजिए, ज़रूरी नहीं है कि आप जब अपनी तैयारी कर रहे हो तो पूरी बुक की तैयारी नहीं करते, आप एक एक टॉपिक लेकर चलते हो कि पहले ये टॉपिक मुझे क्लियर करना है, फिर नेक्स्ट टॉपिक क्लियर करना है, उसके बाद नेक्स्ट। ठीक है, तो जो हम पढ़ा रहे हैं, जो हमारी लर्निंग की जो सामग्री है उसको हम छोटे-छोटे भागों में बांट लेते हैं ताकि जो हमारी मास्टरी है वो उस टॉपिक पर हो जाए। ओके, तो ये इसकी अजप्शन थी। अब देखते हैं इसके एलिमेंट क्या-क्या हैं, एलिमेंट ऑफ मास्टरी मॉडल। ठीक है, तो मास्टरी मॉडल सॉरी मॉडल्स में हमने एलिमेंट्स देखे थे, सिक्स टाइप्स ऑफ एलिमेंट्स, तो हम वही एलिमेंट इसमें यूज़ करेंगे, नाम वही होंगे लेकिन जो अंदर का जो मतलब मॉडल है वो क्या कहता है एलिमेंट्स के माध्यम से, वही हम इसमें समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तीन वीडियो हो चुकी, तीन ही चार वीडियो हो चुके हैं मॉडल्स के एलिमेंट्स से रिलेट करके, तो आपको एलिमेंट्स के नाम तो कम से कम याद हो ही गए होंगे। कोई भी अगर उसमें एग्ज़ाम में कोई क्वेश्चंस आता है तो आप एलिमेंट्स तो ज़रूर लिख के आ सकते हो ना, है ना। आप ये तो भूलोगे नहीं ना कि आपने जो एलिमेंट्स कराए थे उनके नाम क्या क्या हैं। बहुत सारे बार, चार बार हो चुके एलिमेंट्स। तो फर्स्ट जो हमारा फोकस होता है, हमारा फोकस किस चीज़ पे होता है मॉडल में, क्या हम क्या कराएंगे बच्चों को क्लास में। ठीक है, तो फर्स्ट हमारा है मास्टर मॉडल के अनुसार केंद्र बिंदु का अर्थ होता है पर्याप्त समय में विषय वस्तु को पूर्ण रूप से ग्रहण करवाना। सभी विद्यार्थियों को सामग्री ग्रहण करने व ग्रेड प्रा, प्राप्त करने का पर्याप्त समय दिया जाता है। तो हमारा फोकस किस चीज़ पर है, क्या हम क्या कराएं बच्चों को, उनके कॉन्सेप्ट को क्लियर कराएं ताकि बच्चों को अपने कॉन्सेप्ट, अपने टॉपिक में मास्टरी हासिल हो हो सके, अपने सब्जेक्ट में मास्टरी हासिल हो सके। ठीक है, उनकी लाइफ से रिलेट करके हमें बच्चों को पढ़ाना है। ठीक है, रटी रटाई बातें उनको नहीं समझानी है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है संरचना, सिंटैक्स क्या है इसके, जो फोकस था किस चीज़ पर, व्हाट क्या पर था, तो सिंटैक्स हमारा होगा हाउ, कैसे हम उसको अप्लाई करेंगे क्लास में। तो इस मॉडल के अनुसार मास्टरी टीचिंग करनी चाहिए, निदानात्मक परीक्षण का मूल्यांकन करना चाहिए, सुधारात्मक शिक्षण द्वारा मास्टरी ग्रहण करना, मास्टरी लर्निंग का मूल्यांकन करना। तो पहले हमें समस्या का, पहले हम जब पढ़ाएंगे क्लास में, फिर हम टेस्ट लेंगे, तो हमें ये भी समझना होगा कि प्रॉब्लम कहाँ आ रही है, बच्चों को ना समझे कि बच्चों को समझ नहीं आ रहा है। ठीक है, तो हम उसको दोबारा टीच कराएंगे, हम अपनी मेथड्स को यूज़ चेंज करेंगे, हम अपनी विधि को चेंज करेंगे, अपनी टेक्निक्स को यूज चेंज करेंगे, और जो भी हम लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं बच्चों को पढ़ाते हुए, कहीं ये तो नहीं, हम ये भी देखेंगे कहीं ये तो नहीं कि हम जो लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं वही बच्चों को समझ में ना आए। हिंदी मीडियम की क्लास है और हम पढ़ा रहे हैं इंग्लिश मीडियम में, तो बच्चों को कुछ भी पल्ले नहीं पड़ेगा, सिर के ऊपर से जाएगा उनके। ठीक है, तो ये भी हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए। ओके, नेक्स्ट हमारा प्रतिक्रिया का सिद्धांत। यह छात्रों के प्रदर्शन के प्रति अध्यापक की प्रतिक्रिया है। छात्रों के रिस्पॉन्स अध्यापक की प्रतिक्रिया सहज होनी चाहिए। जो छात्र क्वेश्चंस अगर हाँ अगर कोई स्टूडेंट्स हैं क्लास में, मान लीजिए कोई चार पांच स्टूडेंट ऐसे हैं कि उनको समझ नहीं आ रहा, बार बार वे पूछ रहे हैं मैम हमें ये नहीं समझ आ रहा, दोबारा करा दीजिए। अगर बच्चे बार बार पूछ रहे हैं तो आपकी ड्यूटी बनती है एज ए टीचर कि आप उनको दोबारा कराएं, अपने मेथड्स को चेंज करें, अपने एग्जाम्पल्स को चेंज करें, ताकि उन बच्चों के टॉपिक्स के जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाए। आपको गुस्सा नहीं करना है कि कितनी बार मैं तुम्हें समझाऊँ, तुम्हें समझ नहीं आता, कितनी बार करा लिया, ये लैंग्वेज बिल्कुल भी क्लास में यूज़ नहीं करनी है। रिस्पॉन्स ऐसा देना है बच्चों को ताकि दोबारा से वो क्वेश्चनिंग करें। इंक्वायरी क्वेश्चन मॉडल हमने किया था तो उसमें यही था, इंक्वायरी जब तक बच्चे करते रहेंगे उनमें मास्टरी हासिल होती रहेगी, उनकी कॉन्सेप्ट क्लियर होते रहेंगे। डन। उसके बाद हमारा है सामाजिक प्रणाली, सोशल सिस्टम किस तरह का होना चाहिए। यह मॉडल छात्रों व अध्यापकों के बीच अंतःक्रियात्मक वातावरण का निर्माण करता है। एक टीचर को क्लास में एक एज ए फ्रेंड बच्चों से बिहेव करना चाहिए ताकि बच्चों की और टीचर की जो अंतःक्रिया है वो चलती रहे, ठीक है। कोई बर्डन फील ना करे बच्चे क्लास में कि हमें अगर हमने कुछ पूछ लिया तो जो टीचर हमारा वो हमें समझाएगा नहीं, बताएगा नहीं, कहीं डांट ना दे, तो इस तरह का माहौल क्लास में क्रिएट नहीं करना चाहिए, पार्शलिटी नहीं करनी चाहिए क्लास में, ठीक है। नेक्स्ट हमारा सहायक प्रणाली, कौन सी हम शिक्षण सहायक सामग्री यूज़ कर सकते हैं जिससे बच्चों में पढ़ाने में हेल्प हो सके, उनके कॉन्सेप्ट हम क्लियर कर सके, ठीक है। यह मॉडल छात्रों व अध्यापकों को यह सुविधा प्रदान करता है कि शिक्षण में ऐसी युक्ति अपनाए जिससे उद्देश्य की प्राप्ति हो सके। हमारा उद्देश्य क्या है? बच्चों के कॉन्सेप्ट क्लियर कराना, उनके जो टॉपिक है उसमें मास्टरी हासिल करना, उनके सब्जेक्ट में मास्टरी हासिल करना। तो हमें ऐसी ऐसी युक्तियाँ अपनानी होंगी, अपने मेथड्स ऐसे करने होंगे, अपने एग्जाम्पल्स हमें ऐसे इम्प्रूव करने होंगे जिससे जो हमारा उद्देश्य जो हम लेकर चले हैं बच्चों को मास्टरी कराने का वो कंप्लीट हो जाए। ओके, उसके बाद है प्रयोग, जो एप्लीकेशन है। इस मॉडल का प्रयोग उद्देश्यों को ध्यान में रखकर किया जाए, यह ज्ञानात्मक और भावात्मक परिणामों में भी लाभदायक होते हैं। जो भी बच्चों ने सीखा है अपनी क्लास में, अब वो जिस भी कॉन्सेप्ट में उनकी मास्टरी हुई है, जैसे जैसे उन्होंने सीखा है, क्या बिहेवियर उनका है और क्या उनका मानसिक विकास उनका हुआ है, तो हमें इस तरीके से उनका विकास कराना चाहिए, बौद्धिक भी और मानसिक भी, कि वो अपनी लाइफ में उसे अप्लाई कर सके, ठीक है। उसके बाद है हमारा निष्कर्ष, कंक्लूजन क्या होगा। निष्कर्ष से हम कह सकते हैं कि जब तक विद्यार्थी पूर्णतः मास्टरी हासिल नहीं कर लेते, अध्यापक को अगले लेसन की तरफ नहीं बढ़ना चाहिए। विद्यार्थी को, विद्यार्थियों को उनके सब्जेक्ट में मास्टरी कराना अध्यापक का मुख्य उद्देश्य होता है। बिल्कुल हमारा जो मेन फोकस होता है वो यही होता है कि बच्चों को जब तक मास्टरी हासिल नहीं हो जाए हमें उनके कॉन्सेप्ट क्लियर कराते रहने चाहिए। अगर बच्चे बार-बार क्वेश्चंस करते हैं कि हमारे क्वेश्चंस, हमारे जो टॉपिक है वो क्लियर नहीं हुए हैं, तो हमें बताना चाहिए बार बार उसको एग्जाम्पल अपनी नई टेक्निक्स के साथ बताना चाहिए कि आपने जो आपकी जो कमी रह गई है वो यहाँ है और उनके डाउट्स को, उनकी प्रॉब्लम्स को हमें दूर करना चाहिए। ठीक है, ये थी आपकी मास्टरी लर्निंग ऑफ मॉडल, जो कि लर्निंग एंड टीचिंग का थर्ड मॉडल था आपका। लास्ट आपका बचता है ग्लेसर का, वो मैं कल कराऊंगी, आज अभी टाइम नहीं है तो वो मैं कल करा दूंगी। ठीक है, कल हम एक ग्लेसर का कर लेंगे, एक और लेसन प्लान हम, एक और जो टॉपिक है वो हम कर लेंगे। ठीक है, तो आज के लिए तो बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, तब तक के लिए thank you.